आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन कोस्ट गार्ड के बारे में, जो कि यहाँ पे इंडियन कोस्ट गार्ड मुंबई से वैकेंसी को जारी किया गया है, जिसमें कि engine driver, draughtsman, store keeper, MTS, labour के पोस्ट के लिए वैकेंसी को जारी किया गया है। तो इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा पोस्ट वाइज कितनी वैकेंसी दी गई है, कितना क्वालिफिकेशन होगा तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कैसे आपको इसका फॉर्म फिलअप करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो इसमें जो यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं हेडक्वार्टर कोस्ट गार्ड मुंबई से वैकेंसी यहाँ पे जारी किया गया है, जो कि यहाँ पे ग्रुप सी की पदों की वैकेंसी इसमें जारी की गई है। इसके बाद नीचे यहाँ पे पोस्ट वैकेंसी का डिटेल सभी यहाँ पे दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे सबसे पहले दिया गया इसमें इंजन ड्राइवर के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल चार वैकेंसी है। और इंजन ड्राइवर के लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए, आप इसमें मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपके पास इंजन ड्राइवर में सर्टिफिकेट होगा तो आप इसमें इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद नंबर सेकंड में यहाँ पे दिया गया ड्राफ्टमैन के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल एक वैकेंसी है, और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, आपके पास आईटीआई या डिप्लोमा होगा ड्राफ्टमैनशिप में, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद नंबर थर्ड में यहाँ पे दिया गया स्टोर कीपर सेकेंड के लिए, और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, आप इसमें डिग्री क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होगा handling store and keeping account में, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है सिविलियन मोटर ट्रांसपोर्ट ड्राइवर के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल चार वैकेंसी है, और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए, आप इसमें मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपके पास हैवी मोटर व्हीकल्स और लाइट मोटर व्हीकल्स का लाइसेंस होना चाहिए, और उसके साथ साथ आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए मोटर ड्राइविंग में, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया इसमें फोर्कलिफ्ट ऑपरेटर के लिए, तो इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए रिलेटेड ट्रेड से, प्लस आपके पास हैवी ड्यूटी व्हीकल्स का लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, यानी आपके पास एचएमवी लाइसेंस होना चाहिए, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है वेल्डर स्किल के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल एक वैकेंसी है, और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, आप इसमें टेंथ क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपके पास आईटीआई अप्रेंटिसशिप होगा वेल्डर के पोस्ट के लिए तो ही आप इसमें वेल्डर स्किल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया Lascar के लिए और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल आठ वैकेंसी है और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए, आपके पास मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए, प्लस आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होगा सर्विस में, जो कि यहाँ पे सीप या क्राफ्ट में, तो आप इसमें Lascar के पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया एम टी एस Peon के लिए और इसमें टोटल यहाँ पे दो वैकेंसी दी गई है। तो इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, आप इसमें टेंथ क्वालिफाई होना चाहिए, प्लस आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस होगा ऑफिस अटेंडेंट में, तो आप इसमें Peon के पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया एम टी एस स्वीपर के लिए, जिसमें कि यहाँ पे टोटल दो वैकेंसी दी गई है और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, आप इसमें टेंथ क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस होगा क्लीनशिप में, जो कि किसी भी रिकॉग्नाइज फॉर्म से या इंस्टीट्यूट से आपके पास होगा टू ईयर का एक्सपीरियंस, तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे दिया गया अनस्किल्ड लेबर के लिए, जिसमें कि यहाँ पे टोटल एक वैकेंसी दी गई है और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, केवल आप इसमें टेंथ क्वालिफाई होंगे तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसके सामने यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी भी दी गई है, तो यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज वैकेंसी को भी चेक कर सकते हैं। और इसके सामने यहाँ पे आपको पे स्केल की जानकारी दिया गया है। और ये जो नोटिफिकेशन अभी जारी किया गया है कोस्ट गार्ड से, शॉर्ट नोटिफिकेशन है। जब इसका नोटिफिकेशन एम्प्लॉयमेंट में जारी किया जाएगा, इसके बाद से आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और जैसे इसका नोटिफिकेशन एम्प्लॉयमेंट न्यूज में आएगा तो मैं आप लोगों को बताऊंगा भी कैसे आप इसका फॉर्म फिलअप करेंगे और कैसे आपको सेंड करना होगा, और साथ में आपको एप्लीकेशन फॉर्म की भी कंप्लीट जानकारी दूंगा। अधिक जानकारी के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से जाकर के आप वैकेंसी की अधिक जानकारी के लिए चेक कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।